आज हम लोग पढ़ेंगे 10th class का 9th chapter that is some applications of trigonometry 8th, जो हमारा 8th chapter था, 8th chapter इसके अंदर हमने कुछ चीज़े पढ़ी थी जैसे की sin theta cos theta, cos theta, cos theta, sec theta, tan theta and cot theta यह सम अप्लिकेशन्स किसमे काम करते हैं यानि sin theta, cos theta, sec theta, cos theta, tan theta, cot theta किसपे काम कर रहे थें? किसमे काम कर रहे थे? 90 degree triangle के उपर यानि की right angle triangle यानि की right angle triangle एक छोटी सी चीज़ देखेंगे कि इसके अंदर आपको क्या चीज़े ध्यान रखना है? एक है angle इस चीज़ के ध्यान रखो गया पहला angle का तूसरा, angle of elevation तूसरा, angle of elevation तूसरा, angle of depression चौथा, line of sight पाच्वा, horizontal level horizontal level क्या होता है? यदि एक line B और C से नीचे एक line मैं इसके parallel में खीशता हूँ तो यह जो line है E and F यह हमारे horizontal level की होगी यानि कि यह दोनों line क्या है? पैरलल है, horizontally level with each other angle of elevation यदि हम C की तरफ से देखते हैं यहां पर हमारी आँख है तो जो चीज हमें against gravity दिखाए देगी against gravity जी, against gravity दिखाए देगी यानि उपर की तरफ जो angle जाएगा यह बनेगा हमारा angle of elevation और जो चीज हम नीचे की तरफ देखेंगे यानि towards gravity यह होगी हमारी angle of depression अब suppose हम C की तरफ से देख रहे हैं C की तरफ से देख रहे हैं तो यह angle होगा हमारा angle of theta angle theta इस angle के opposite में जो भी length होगी जो भी length right angle triangle की वो हमारी होगी height और altitude और opposite length और B से C तक जिसके उपर हमारी आँख है यह बनेगा base base right angle triangle किस के उपर खड़ा हुआ है B और C के उपर इसलिए भी यह हमारा base है यह क्या है हमारा यहां से A to C is a strand height or hypotenuse right angle triangle में हम लोगों ने पढ़ा है तीम चीजी क्या क्या चीज है हो clear hypotenuse खासकर इस chapter में हम कॉसक एंड सेक और कॉट नहीं पढ़ेंगे सिरफ tan cos and sin पढ़ेंगे tan theta is equal to sin theta by cos theta last chapter में हमने पढ़ा है अब sin theta is equal to opposite by hypotenuse cos theta is equal to base by hypotenuse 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 cancelled हमारा tan theta क्या आता है भी opposite by base इन चीजों को ध्यान रखना है यही हमको help करेंगे आपके इस chapter में हर एक problem solve करने के लिए हमें क्याचा चीज को ध्यान रखना है base कौन सा है यदि यह theta यहां से change होके यहां पर आ जाता है इदर तो अभी हमारी height कौन सी बन जाएगी इस theta के opposite में जो भी चीज रहेगी वो हमारी height बनेगी ठीक है यही हमारा altitude भी होगा क्योंकि आख हमारी height यहां चली गई है यहां पर हमारी height आ गई है ठीक है तो अब यह हमारा बन जाएगा opposite यह A to B हमारा बन जाएगा base क्योंकि क्लेंट हाइट हमारी change नहीं हो रही है ठीक है clear Any doubt? No doubts Okay Next chapter में या Next section में हम लोग जाएगे आगे के आपके text book में जो भी examples या exercise दिये गए हैं उसको हम दिरी दिरे solve करेंगे यदि आप regularly देखते रहोगे तो मेरे हिसाब से आपको exam में ज्यादा मेहनत करने की जोरुत नहीं And you will score more than 90% okay Thank you